हेलो गाइस, मैं हूं डॉक्टर चंद्रशेखर वर्मा और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे boutaunniere deformity, mallet finger और swan neck deformity में आप कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। गाइस, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन NeetPG और एम्स पीजी के लिए आते हैं और इस टॉपिक को आपको कवर करने से आपको एनाटमी और ऑर्थोपेडिक्स में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आगे बढ़ने से पहले इनका बेसिक्स जान लेते हैं। सो गाइस, आपको पता होगा कि हाँ मैं ड्रॉ किया हूँ, ये है डिस्टल फैलेंक्स, ये प्रॉक्सिमल फैलेंक्स और metacarpal joint, sorry metacarpal bone. So here distal interphalangeal joint, here proximal interphalangeal joint और ये है मेटाकार्पोफैलेंजियल जॉइंट। अब गाइस, ये आप बेसिक समझ लिए, इसी से आपको बहुत इजी हो जाएगा कि आप कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और गाइस, एक पॉइंट और ऐड करना चाहूँगा मैं यहाँ। गाइस, यहाँ से जो टेंडन आते हैं वो बेसिकली यहाँ तीन पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं। So this one is a lateral one, two lateral one and one medial one. So guys, इसको बोलते हैं सेंट्रल स्लिप और you can call it medial slip. This one is a lateral slip. So guys, अब आगे बढ़ते हैं। अब गाइस, आपको सिंपल सिंपल सा टास्क करना है आपको। अब मैं नेमोनिक्स बताऊंगा। आपको सिंपली राइट करना है B M S. So guys, from B boutonniere deformity, from S mallet finger, from S swan neck deformity. अब गाइस, इतना होने के बाद अब आपको आगे बढ़ना है। मीन्स बी के आगे आपको लिखना है पी आई पी। इसको कलर चेंज कर देते हैं guys. P I P, mallet finger associate with D I P and swan neck is associate with D I P as well as P I P.
सो गाइस ये जितने भी deformity है इसमें फ्लेक्शन होता है, एक्सटेंशन जो अपना कंपार्टमेंट होता है उसमें पैरालिसिस हो जाता है। सो गाइस इसमें होगा आपके डीआईपी जॉइंट में flexion. So boutonniere deformity is flexion at PIP joint, okay, and mallet finger is flexion at DIP, and swan neck deformity is flexion at DIP along with hyper extension at PIP joint. Okay guys, अब चलते हैं और बेसिक है और एडवांस केसेस में। सो गाइस यहाँ मैं आपको बोल चुका हूँ कि प्रॉक्सिमल जो अपना सेंट्रल स्लिप है वो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स में जाके ज्वाइन हुआ है। सो, अगर यहाँ गाइस अगर यहाँ एवल्जन हुआ सेंट्रल स्लिप में और मीडियल स्लिप में एवल्जन हुआ, सो फिर गाइस पीआईपी जॉइंट में deformity होगा। सो बॉन्टेनियर में क्या होता है, जो पीआईपी जॉइंट है और वहाँ का जो सेंट्रल स्लिप है उसमें एवल्जन होता है। सो इसका कॉज है एवल्जन एट मीडियल और सेंट्रल स्लिप। ये गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये क्वेश्चन एम्स पीजी में आ चुका है। सो गाइस आप देख सकते हैं कि इजी वे में मैंने कैसे आपको एक्सप्लेन किया। और mallet finger में होता है डीआईपी फ्लेक्शन deformity है। सो गाइस डीआईपी में कौन ज्वाइन कर रहा है, आपका lateral slip. So avulsion at lateral slip simply causes mallet finger. So यहाँ अगर कोई deformity हो गया तो mallet finger होगा। So mallet finger is avulsion at lateral slip. So guys अब देख लेते हैं पहले का वीडियो। सो, पहले मैंने बोला था गाइस बी एम एस, स्टार्ट करते हैं बी से, तो flexion at P I P joint, flexion at P I P joint, okay guys. Then come to M, मैंने बोला था डीआईपी जॉइंट में फ्लेक्शन हो जाता है, तो flexion in DIP joint. और मैंने गाइस ये भी बोला था कि एवल्जन एट मीडियल स्लिप, ये एम्स क्वेश्चन है गाइस, मिस नहीं करना है इसको। और यहाँ मैंने बोला था एवल्जन एट लेटरल स्लिप। और गाइस मैंने आपको बोला था कि swan neck deformity में मैं आपको बोला था गाइस डीआईपी में फ्लेक्शन होता है plus hyper extension in PIP joint. Okay guys, and swan neck deformity is seen in rheumatoid Arthritis. Okay guys, I hope guys this video helped you and thank you guys.